आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं चावल दही पिठा की recipe. आज हम इसे कढ़ाई में बनाएंगे, ये बहुत ही झटपट बन जाती है और खाने में उतना ही टेस्टी और स्पंजी भी है। तो चलिए आज की recipe शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें चावल को भिगाना होगा। तो यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम चावल इसमें डाल रही हूँ। जैसे हम रवा और इडली के लिए चावल इस्तेमाल करते हैं वही वाला हमें चावल चाहिए। चावल डालने के बाद इसमें अभी हम पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद अब इसे चावल को अच्छे तरह रफ करके तीन से चार बार के लिए वॉश कर लेनी है। तो मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अभी इसमें चावल के ऊपर की ओर पानी डाल के इसे चार से पाँच घंटे के लिए भिगोने के लिए छोड़ देंगे। तो लगभग हमें चावल को भिगोते हुए चार से पाँच घंटा हो चुके हैं। चावल भी हमारा अच्छे तरह भीग चुके हैं। तो अभी ये चावल में जो पानी है अच्छे तरह इसे वॉश करके निकाल लेंगे पानी को। तो पानी मैंने अच्छे से ड्रेन कर लिया है। अभी हम चावल को मिक्सी जार में डालेंगे। तो यहाँ एक बड़ा वाला मिक्सी जार ले लेते हैं। अभी इसमें हम सारे चावल को डाल देंगे। डालने के बाद इसमें अभी हम दही डालेंगे। तो थोड़ा सा मैं इसमें दही डाल रही हूँ। अभी मिक्सी जार का ढक्कन बंद करके अच्छे से इसे पीस लेंगे। तो यहाँ मैंने चावल को अच्छे तरह पीस लिया है। चावल हमारा आधा पीसना चाहिए और आधा हम चावल को दरदरा रखेंगे। तो देखिए, इसीलिए मैं इसमें थोड़ा सा ही दही ऐड किया था। तो अभी अच्छी तरह पीस चुके हैं। तो अभी इसे हम एक बड़ा वाला बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ मैंने सारे बैटर को इसमें निकाल दिया है। अभी इसमें वन फोर cup Suji डाल देंगे। इसमें अभी बचा हुआ दही डाल देंगे। तो टोटल मैंने 1 cup इसमें दही लिया था। वन थ्री कप इसमें हम चीनी डाल देंगे। मीठा आपके हिसाब से कम ज़्यादा इसमें कर सकते हो। आधा कटोरी हम इसमें ग्रेट किया हुआ नारियल डालेंगे। तो मैंने हाफ नारियल को इस तरह से ग्रेट कर लिया है। तो अभी इसमें हम डाल देंगे। और कटा हुआ नारियल हम डालेंगे आधा कटोरी। तो ये छोटा छोटा पीसेस में नारियल को मैंने इस तरह से काट लिया है। तो इसमें अभी हम सारे डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। और ये Cardamom essence है, इसमें हम तीन ड्रॉप करीब डाल देंगे। आप चाहे तो इलायची का पाउडर भी इसमें डाल सकते हो। वन फोर टीस्पून इसमें हम डाल देंगे खाने का सोडा। सारी चीज़ों को अच्छे तरह हम मिक्स कर लेंगे। बैटर हमारा बहुत ही गाढ़ा है, तो इसमें अभी हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसे मिक्स करेंगे। तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा ही पानी डालिए, नहीं तो एक साथ ज़्यादा डालेंगे तो ये ज़्यादा पतला हो जाएगा। देखिए बैटर हमारा इस तरह से पतला रहनी चाहिए, इससे ज़्यादा पतला नहीं करेंगे या गाढ़ा भी नहीं करेंगे। तो देखिए बैटर हमारा इस तरह से ही रहनी चाहिए। अभी इसे हम कवर करके 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारा Suji अच्छे तरह फूल जाए। तो ये लगभग 20 मिनट हो चुके हैं। तो वापस इसे हम मिक्स कर लेंगे। Suji भी हमारा अच्छे तरह फूल चुके हैं।
तो मिक्स करने के बाद अब चलते हैं इसे पकाने के प्रोसेस में। तो यहाँ मैंने पहले से ही कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखा था। कढ़ाई हमारा अच्छे से गर्म है। तो अभी इसमें हम वन टेबल स्पून घी डाल देंगे। तो हमें ये पीठा बनाने के लिए इस तरह से डीप कढ़ाई चाहिए। तो घी को स्प्रेड कर दिया है मैंने अच्छे से। अभी इसमें तीन चम्मच हम बैटर डाल देंगे। पीठा आपके हिसाब से छोटा बड़ा आप कर सकते हो। डालने के बाद इसे अभी हम कवर करके चार मिनट के लिए लो फ्लेम में छोड़ देंगे। चार मिनट के बाद मैं इसका कवर हटा रही हूँ। अब ये पीठा के ऊपर हम थोड़ा थोड़ा घी डाल देंगे और पीठा को हम पलट देते हैं। तो पहले हमारा कढ़ाई ज़्यादा गर्म था तो इसीलिए इसका कलर जो है बहुत डार्क हो गया है। तो दूसरे साइड भी हम थोड़ा सा पका लेंगे, यानी कि इसका कलर हल्का सा चेंज होने देंगे। तो ये देखिए हमारा एक पीठा अभी पक चुका है। तो अभी इसे एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं। वही सेम प्रोसेस में हम बाकी सारा पीठा को बना लेंगे। तो ये पीठा बनाने के लिए हमें फ्लेम को लो में ही रखनी है ताकि हमारा जो पीठा है वो अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। इसे हमें ज़्यादा मीडियम टू हाई फ्लेम में पकाएंगे तो ये जल्दी तो पक जाएंगे लेकिन इतना सॉफ्ट नहीं बनेंगे। ये हमारा पीठा नीचे की ओर लाइट ब्राउन कलर हो चुके हैं तो इसे हम दूसरे साइड पलट देते हैं। तो दोनों की ओर अच्छे से ये पीठा हमारा पक चुका है तो इसे अभी हम प्लेट में निकाल लेंगे। सारे पीठा को मैंने यहाँ पका लिया है। तो मैं आपको एक तोड़ के दिखा रही हूँ। देखिए हमारा जो पीठा है अंदर से कितना सॉफ्ट बनी है और ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। आप इसे एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करिए। मुझे लगता है आपको recipe बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपको मेरी recipe हमेशा की तरह अच्छा लगे तो मेरी वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वो भी फ्री में। बाजू में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर दबाइए ताकि मेरा नया नया वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। फिर एक नया recipe के साथ मिलूंगी, तब तक के लिए bye. Thank you for watching.